नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्ण Gardening care channel में आपका स्वागत करता हूं। इस प्लांट को देखिए, इसके लीव्स कितने ब्यूटीफुल हैं। वेरीगेटेड लीव्स वाला यह पौधा कोलियस की तरह ही दिखाई देता है, मगर यह पौधा कोलियस प्लांट से बिल्कुल डिफरेंट होता है। इस प्लांट में लाल रंग के फूल लगते हैं। इसके फूल बड़े आकार के मखमल जैसे होते हैं, जो कि मुर्गे की कलगी जैसे दिखाई देते हैं। इसके फूलों का साइज़ बहुत बड़ा होता है, मगर इसके बीजों को देखा जाए तो बहुत ही बारीक राई जैसे होते हैं। आज की इस वीडियो में मैं इस प्लांट की पूरी जानकारी देने वाला हूं। वीडियो को शुरू करने से पहले यदि आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबा लें, ताकि आगे आने वाली मेरी सभी नई नई वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं इस ब्यूटीफुल प्लांट से रिलेटेड, जिसका नाम है Celosia. इसको हम cockscomb के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इसके फूल मुर्गे की लाल कलगी जैसे ही दिखाई देते हैं। बारिश के मौसम में मैंने इसका छोटा सा पौधा लगाया था और अब आप देख पा रहे होंगे कि इसकी बहुत अच्छी ग्रोथ हो चुकी है। अक्टूबर नवंबर में इसमें फ्लावर्स लगना स्टार्ट हो जाएंगे। अक्टूबर से मार्च अप्रैल तक यह फ्लावरिंग करता रहता है। इस प्लांट को कम से कम चार घंटे की डायरेक्ट सनलाइट की रिक्वायरमेंट होती है। जितना अधिक इसको डायरेक्ट सनलाइट में रखा जाएगा, उतना ही अधिक इसके पत्तों के रंग में वेरिएशन आता रहेगा और डार्क रेड कलर्स के फ्लावर्स खिलते रहेंगे। इस प्लांट की ज़्यादा केयर की आवश्यकता नहीं होती है, यह अपने आप ग्रो होता रहता है। बस कुछ बातों का ध्यान रखें तो आपका प्लांट हेल्दी बना रहेगा। इसको कम से कम पानी दें और डायरेक्ट सनलाइट में इसको रखें, क्योंकि ये प्लांट डायरेक्ट सनलाइट को पसंद करता है। कम खाद एवं फर्टिलाइज़र में ही यह अच्छी ग्रोथ करता है। इस प्लांट की कटाई छटाई कभी नहीं करनी चाहिए। पुराने पत्ते पीले या लाल रंग के होने के बाद गिरने लगते हैं, इसलिए नीचे के सूखे पत्तों को प्लांट से अलग कर देना चाहिए। इस प्लांट की यह खास बात है कि एक बार किसी गार्डन में लगने के बाद यह आसानी से मरता नहीं है।
जब पुराना पौधा फ्लावरिंग के बाद सूखने लगता है तो इसके बारीक बारीक बीज अपने आप ही ज़मीन में बिखर जाते हैं और नेक्स्ट सीजन में ये नए नए प्लांट्स के रूप में अपने आप ही उग जाते हैं। इसके बीजों की संख्या हज़ारों में होती है। कई बार तो इतने अधिक पौधे उग जाते हैं जिनको हमें ना चाहते हुए भी उखाड़ना पड़ता है। इसलिए इस प्लांट को भी एक हार्डी इजी ग्रोइंग प्लांट हम कह सकते हैं। ज़मीन में इसकी हाइट चार से पाँच फीट तक हो जाती है और फ्लावरिंग भी अधिक होती है। मगर नर्सरी में आजकल ड्वार्फ वैरायटी के Celosia भी मिल रहे हैं। ये भी कई कलर्स में मिलते हैं। इन प्लांट्स की हाइट एक से दो फीट तक ही रहती है। अक्सर देखा गया है कि ड्वार्फ वैरायटीज़ के प्लांट अधिक फ्लावरिंग करते हैं। एक गुलदस्ते की तरह दिखाई देते हैं, जिससे आपकी गार्डन की सुंदरता बढ़ी रहती है। इसके वेरीगेटेड लीव्स की सिमेट्रिकल ग्रोथ होने के कारण ये प्लांट बिना फ्लावर के भी सुंदर दिखाई देता है। कोलियस के पौधे की ज़्यादा केयर करनी पड़ती है। अधिक धूप में कोलियस सूख जाता है। यदि आपके पास कोलियस नहीं है तो आप इस पौधे को आसानी से लगा सकते हो, जो कि दूर से देखने पर कोलियस जैसा ही लुक प्रोवाइड करता है। इस प्लांट को कितना भी सनलाइट में रखें, यह हेल्दी बना रहता है। गमले में यदि इसको लगाते हैं तो इसकी ड्वार्फ वैरायटी लगाएं तो अच्छा रहता है। कोलियस के लीव्स की तरह ही इस प्लांट के लीव्स में भी डिफरेंट डिफरेंट वेरिएशन होते हैं। कई शेप्स में इसके लीव्स होते हैं। जब इसका पौधा पुराना हो जाए और सूखने लगे तो आप इसको निकाल दें और इसके बीजों को इकट्ठा करके रख लें। इसके बीज भी छोटे-छोटे मखमली टच वाले होते हैं। एक ही फ्लावर से बहुत सारे बीज इकट्ठा हो जाते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आगे आने वाली मेरी सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन समय से मिलता रहे।